हाय हेलो बच्चों, मैं हूं हेमंत शर्मा, आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker पे बच्चों। तो बच्चों देखेंगे आज की इस वीडियो में, ठीक है, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए क्या लेके आए हैं, Bsc पार्ट 3rd year का, ठीक है, Bsc पार्ट 3rd year का Botany का पेपर है बच्चों, Botany का फर्स्ट पेपर है, ठीक है, Botany का फर्स्ट पेपर लेके आए हैं बच्चों हम आपके लिए। तो इसमें देखेंगे, इसमें क्या देखेंगे बच्चों, सभी के सभी Objective Question है, ठीक है, सभी के सभी Mcq क्वेश्चन है। तो आपको लास्ट तक पूरी वीडियो को देखना है, वेरी Important Question ले लेके आए, ठीक है बच्चों, वेरी वेरी Important Question लेके आए हैं आपके लिए इस वीडियो में। तो लास्ट तक पूरी वीडियो को देखेंगे बच्चों। और बच्चों अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, जो कि हमारी आने वाली वीडियोस एंड नोटिफिकेशन जो है वो आप तक सबसे पहले पहुंचे बच्चों, ठीक है, क्योंकि वेरी वेरी Important Question लाए हैं। और बच्चों लास्ट तक पूरी वीडियो को देखना है, वेरी वेरी Important Question है, बड़ी मजेदार वीडियो रहने वाली है, ठीक है बच्चों। और इसके जो पीडीएफ है वो बच्चों हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपने लिंक दे दिया है, वहां से आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं बच्चों। पीडीएफ जो है वो आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में मिलने वाली है, ठीक है बच्चों। तो बच्चों क्लास को शेयर करेंगे जल्दी से, पहली यूनिट की तरफ चलते हैं। और बच्चों एक बात बता दें, इसमें जो हम फर्स्ट और सेकंड यूनिट है वो हम अपने वीडियो भाग फर्स्ट में करवाने वाले हैं, वीडियो भाग फर्स्ट में करवाने वाले हैं, ठीक है। वीडियो भाग फर्स्ट में हम फर्स्ट और सेकंड यूनिट करवाने वाले हैं बच्चों, ठीक है, फर्स्ट और सेकंड यूनिट करवाने वाले हैं। तो इसमें देखेंगे वीडियो भाग फर्स्ट में पहली क्वेश्चन, पहली यूनिट की तरफ बढ़ते हैं। पहली यूनिट में देखेंगे पहला क्वेश्चन क्या रहने वाला है, और जल्द ही क्लास को शेयर करेंगे बच्चों, जल्द ही क्लास को शेयर करेंगे, जल्दी से करेंगे शेयर। तो देखेंगे पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, बेबीलोन ने कितने केंद्रों के कृषि पौधों के उद्भव के आंकड़े प्रस्तुत किए हैं। तो इसमें से राइट आंसर कौन सा होगा, तो इसमें राइट आंसर जो होगा वो क्या होगा बच्चों, 8, ठीक है, 8 इसका राइट आंसर होगा बच्चों, इसका 8 राइट आंसर होगा। कितने आंकड़े प्रस्तुत किए हैं, 8 आंकड़े प्रस्तुत किए हैं, इसका राइट आंसर होगा बच्चों। अगला देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है आपकी स्क्रीन पे, नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है लाल आंकड़ा पुस्तक किस संस्था द्वारा निकाली जाती है। लाल आंकड़ा पुस्तक किस संस्था द्वारा निकाली जाती है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, आई सी आई you C N, ठीक है, क्या क्या हो गया, आई यू सी एन, इस संस्था के द्वारा निकाली जाती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर क्या, सॉरी ऑप्शन नंबर नहीं, आई you C N इस, ये जो है ये एक संस्था है, उसके द्वारा ये पुस्तक निकाली जाती है, लाल आंकड़ा पुस्तक, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, आई you C N का पूरा नाम, आई you C N का पूरा नाम क्या है, तो जल्दी से बताएंगे आई you C N का पूरा नाम क्या है। तो देखेंगे इसका जो पूरा नाम होता है वो क्या है, इसका जो राइट आंसर होगा बच्चों को क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर क्या रहने वाला है, देखेंगे इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, international union for conservation of nature and natural resources, ठीक है, रिसोर्सेस, ये हमारा जो है इसका फुल नेम होगा। हिंदी में देख लेते हैं, हिंदी में दिया है प्रकृति एवं प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण के लिए अंतरराष्ट्रीय संघ, ठीक है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ये हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों, राइट आंसर है ये। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, विकास की नई अवधारणा क्या है, विकास की नई अवधारणा क्या है, इसमें देखेंगे सभी बच्चे बताएंगे क्या आंसर होगा इसका।
तो विकास की नई अवधारणा क्या है? तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? टिकाऊ विकास। क्या होगा? टिकाऊ विकास इसका राइट आंसर होगा। टिकाऊ विकास इसका राइट आंसर होगा बच्चों, टिकाऊ विकास इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, यानी कि फिल इन द ब्लैंक्स, ठीक है। तो इसमें क्या करना है, जो रिक्त स्थान है उनकी पूर्ति करना है, ठीक है। तो देखेंगे दिया है गन्ना प्रजनन संस्थान का मुख्यालय में स्थित है, तो कहाँ में स्थित है, कहाँ स्थित है जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर क्या रहेगा? <clears throat> तो राइट आंसर देखेंगे बच्चों, जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर क्या क्या रहने वाला है? कोयम्बटूर, ठीक है। कोयम्बटूर में जो है क्या स्थित है? मुख्यालय इसका स्थित है। गन्ना प्रजनन संस्थान का मुख्यालय कहाँ स्थित है? कोयम्बटूर में स्थित है। राइट आंसर होगा इसका। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला है? नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला है? चावल अनुसंधान संस्थान अवस्थित है, कहाँ अवस्थित है? इसमें देखेंगे राइट आंसर बताएंगे कहाँ अवस्थित है। तो राइट आंसर जो होगा इसका वो क्या होगा? कटक, ठीक है। क्या होगा? कटक में स्थित है, ये हमारा राइट आंसर होगा कटक, कटक हमारा राइट आंसर होगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारे पूर्वजों ने घरेलूकरण की शुरुआत से की थी, किससे सीखी थी? किससे सीखी थी? घरेलू घरेलूकरण की शुरुआत किससे की थी? जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर इसका क्या रहेगा? राइट आंसर इसमें क्या होगा? तो इसमें जो होगा वो ऑप्शन क्या होगा? मक्का, ठीक है। क्या होगा? मक्का से की थी, मक्का इसका राइट आंसर होगा, मक्का इसका राइट आंसर होगा, ठीक है बच्चों। तो अगले बढ़ते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्या दिया है? बहुविकल्पी प्रश्न, यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, यानी कि बहुविकल्पी क्वेश्चन में देखते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा क्या है? हमारे पूर्वजों ने पादप घरेलूकरण की शुरुआत किस पौधे से की थी? तो किस पौधे से की, जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर इसका क्या रहेगा बच्चों? इसका बच्चों राइट आंसर क्या रहने वाला है हमारा? तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा हमारा? ऑप्शन नंबर आ, मेज, मेज यानी मक्का, मक्का से की थी, मक्का से की थी। ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्यावरण को बचाते हुए विकास जारी रखना कहलाता है, क्या कहलाता है? इसमें राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है बच्चों? इसमें बच्चों हमारा राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहने वाला है बच्चों वो क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, टिकाऊ विकास, टिकाऊ विकास हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। टिकाऊ विकास हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन साथ साथ में इंग्लिश वाले स्टूडेंट देख लीजिएगा, इंग्लिश वाले स्टूडेंट देखना बिल्कुल ना भूलें, वेरी वेरी Important Question है, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, टिकाऊ विकास के लिए निम्न में से क्या आवश्यक है? टिकाऊ विकास के लिए निम्न में से क्या आवश्यक है? तो जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर इसमें से कौन सा रहने वाला है? इसमें राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? तो देखेंगे बच्चों इसमें जो हमारा राइट आंसर रहने वाला है वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उक्त सभी, ठीक है। प्रदूषण नियंत्रण, निर्धनता का निर्धनता को हटाना का जैव जैव विविधता का संरक्षण, ये तीनों हो जाएंगे तो ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर रहेगा, उक्त सभी, ठीक है। अगला next question, central rice central rice research institute स्थित है, सेंट्रल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट स्थित है, तो कहाँ स्थित है? जल्दी से देखेंगे। राइट आंसर इसका क्या होगा? इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों? सभी बच्चे देखेंगे इसका राइट आंसर क्या रहेगा।
तो ऑप्शन नंबर राइट रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सात, ठीक है, कटक, कटक इसका राइट आंसर रहेगा option number C, option number C इसका राइट आंसर रहेगा कटक, ठीक है। अगला next question, central sugar cane weeding research institute स्थित है, तो ये कहाँ स्थित है? जल्दी से देखेंगे राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है, जल्दी से सभी बच्चे बताएंगे, सभी बच्चे बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है। तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सी रहेगा, ऑप्शन नंबर सी रहेगा कोयम्बटोर, कोयम्बटोर ये हमारा राइट आंसर रहेगा, कोयम्बटोर ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा गन्ना का कुल है? तो निम्न में से कौन सा है जो गन्ना का कुल है? तो जल्दी से देखेंगे, सभी बच्चे देखेंगे राइट आंसर क्या रहेगा इसका, सभी बच्चे देखेंगे राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो बच्चों क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा पोसिया, पो, पोसियाई, ठीक है, पोसियाई ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है? नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों हमारा दिया है गेहूं का वास्तविक, गेहूं का वानस्पतिक नाम है, गेहूं का वानस्पतिक नाम क्या है? जल्दी से देखेंगे गेहूं का वानस्पतिक नाम क्या रहेगा, राइट आंसर इसका क्या होगा? तो राइट आंसर जो होगा इसका वो क्या होगा बच्चों? ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, option number A Triticum aestivum, Triticum aestivum इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, चावल का वानस्पतिक नाम है, चावल का वानस्पतिक नाम है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर क्या होगा? चावल का वानस्पतिक नाम है, तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? ऑप्शन नंबर वा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा ओरियाजा, ठीक है, Oryza, Oryza sativa, Oryza sativa, Oryza sativa ये हमारा राइट ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर रहेगा। ओराइजा सटाइवा ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर वन, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, गन्ना का वानस्पतिक नाम है, गन्ना का वानस्पतिक नाम यानी कि गन्ना का बॉटनिकल नेम क्या है? जल्दी से देखेंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा, सभी बच्चे देखेंगे राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है, जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे बच्चों इसका जो ऑप्शन नंबर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर रहेगा, सकेरम, सकेरम अफिनेरम, ठीक है, क्या रहेगा? सकेरम और अफिनर, अफीरम, ठीक है, अफिनेरम ये हमारा राइट आंसर रहेगा, सकेरम अफिनेरम ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है? नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है हमारा, निम्न में से कौन सी प्रोटीन युक्त फसल है? निम्न में से कौन सी प्रोटीन युक्त फसल है? इसमें से राइट आंसर कौन सा होगा? इसमें राइट आंसर क्या होगा बच्चों, जल्दी से देखेंगे सभी बच्चे। तो देखेंगे इसमें जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? Option number D, all of this, यानी कि इनमें ये सभी, ठीक है, ये सभी, यानी कि पाइजम सटाइवम और ये हो जाएगा सीसर एरिटी, एरिटाइटम, एरिटाइटम, एरिटाइनम, ठीक है, और सी वाला हो जाएगा।
कंजेनस कंजन, कंजेनस कंजन, ये तो ये all of the all of this यानी कि सभी हो जाएंगे, या ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला देखते हैं नेक्स्ट यूनिट की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट यूनिट क्या है, पहले ही बता चुके हैं, फर्स्ट और सेकंड यूनिट हम भाग वन में करवाने वाले हैं। तो सेकंड यूनिट क्या है हमारा दिया है, पहला क्वेश्चन दिया है पेट्रोल उत्पादक पौधे का नाम बताइए। तो पेट्रोल उत्पादक पौधे का नाम बताएंगे, कौन सा हो जाएगा, राइट आंसर क्या होगा इसका, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, जेट्रोफा, ठीक है। क्या होगा, जेट्रोफा इसका राइट आंसर होगा, जेट्रोफा इसका राइट आंसर होगा बच्चों, ठीक है। क्या है पेट्रोल उत्पादक पौधे का नाम, तो जेट्रोफा इसका नाम हो जाएगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, एक पौधा जिससे फाइबर प्राप्त किया जाता है उसका वानस्पतिक नाम तथा कुल का नाम लिखिए। तो उसका वानस्पतिक नाम क्या होगा और कुल का नाम क्या होगा, तो इसको देखते हैं। देखते हैं उसका जो राइट आंसर होगा वो क्या रहने वाला है। इसका जो राइट आंसर रहने वाला है बच्चों वो क्या रहने वाला है, तो देखेंगे जूट, ठीक है। पौधा क्या हो गया, जूट हो गया। इसका वानस्पतिक नाम क्या हो जाएगा, इसका वानस्पतिक नाम जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, कोरकोरस, ठीक है। इसका वानस्पतिक नाम हो जाएगा कोरकोरस कैप्सुलेरिस, ठीक है, कोरकोरस कैप्सुलेरिस। और ये इसका जो कुल हो जाएगा यानी कि जो फैमिली हो जाएगी वो क्या क्या हो जाएगी, लिटिएसी, ठीक है, लिटिएसी फैमिली हो जाएगी। क्या हो जाएगी, लिटिएसी फैमिली हो जाएगी बच्चों, ठीक है। तो देखेंगे अगला नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है आपकी स्क्रीन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है जिस पौधे में क्विनीन, ठीक है, जिस पौधे में क्विनीन अल्फा लाइट निकाला जाता है इसका वानस्पतिक नाम तथा परिवार का नाम लिखिए। इसका वानस्पतिक नाम तथा परिवार का नाम लिखिए। जल्दी से देखेंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा, जल्दी से देखेंगे राइट आंसर इसमें देखते हैं हमारा राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों। तो बच्चों देखेंगे हमारा जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, जो बच्चों हमारा राइट आंसर रहेगा वो क्या रहने वाला है उसको देखते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा राइट आंसर जो होगा क्या हो जाएगा, इसका वानस्पतिक नाम जो है बॉटनिकल नेम क्या हो जाएगा, सिनकोना ऑफिसिनेलिस, ठीक है, सिनकोना सिनकोना ऑफिसिनेलिस ये हमारा जो है बॉटनिकल नेम हो जाएगा। इसका परिवार यानी कि इसकी फैमिली जो हो जाएगी वो कौन सी हो जाएगी, रूबिएसी, रूबिएसी फैमिली का पौधा है ये, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, किस पौधे में, किस पौधे में पुलक्यू, ठीक है, किस पौधे में पुलक्यू एक पादक, एक मादक पेय पदार्थ प्राप्त करते हैं, एक मादक पेय प्राप्त करते हैं। तो इसमें राइट आंसर कौन सा होगा, राइट आंसर इसका क्या होगा, तो इसका राइट आंसर जो होगा वो क्या होगा, ऑप्शन राइट आंसर जो रहने वाला है वो क्या है, गेव, ठीक है, गेव इसका राइट आंसर रहेगा, गेव इसका राइट आंसर रहेगा, गेव, गेव इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, पौधे, पौधे का वानस्पतिक नाम तथा किस हिस्से में से कॉफी तैयार की जाती है, लिखिए। यानी कि पौधे का वानस्पतिक नाम लिखना है तथा किस हिस्से से कॉफी तैयार की जाती है उसको बताना है। तो देखेंगे इसका जो वानस्पतिक नाम होगा वो क्या होगा, कोफिया अरेबिका, ठीक है। इसका जो वानस्पतिक नाम होगा बच्चों वो क्या होगा, कोफिया अरेबिका इसका वानस्पतिक नाम होगा। और कॉफी जो है वो किससे प्राप्त होती है, कॉफी फल के बीजों से तैयार की जाती है। किससे की जाती है, फल के बीजों से तैयार की जाती है। तो इसको देख लेते हैं बच्चों, एक बार नजर देख लेते हैं इसको डाल के। तो देखेंगे दिया है वानस्पतिक नाम इसका क्या है? कोफिया अरेबिका है, ठीक है, कोफिया अरेबिका इसका वानस्पतिक नाम है। और कॉफी जो है वो क्या की जाती है? फल के बीजों से तैयार की जाती है, ठीक है, फल के बीजों से तैयार की जाती है। तो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? कायर प्रदान करने वाले पादप का वानस्पतिक नाम। जल्दी से देखेंगे सभी बच्चे, राइट आंसर देखेंगे कौन सा रहने वाला है इसमें। कायर प्रदान करने वाले पादप का वानस्पतिक नाम है, तो इसमें से राइट आंसर क्या होगा? तो इसका जो राइट राइट आंसर होगा वो क्या होगा? कोकस न्यूसीफेरा। क्या होगा? कोकस न्यूसीफेरा, कोकस न्यूसीफेरा, ठीक है, कोकस न्यूसीफेरा इसका राइट आंसर होगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? बायोडीजल पौधा है, बायोडीजल पौधा है, तो किसका पौधा है बायोडीजल? तो जल्दी से देखेंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा? जेट्रोफा, जेट्रोफा इसका राइट आंसर रहेगा, बता चुके हैं जेट्रोफा, ठीक है, जेट्रोफा इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? सर्पेंटीन, सर्पेंटीन से निष्कर्षित किया जाता है, सर्पेंटीन से निष्कर्षित किया जाता है, तो राइट आंसर इसका क्या रहेगा? इसका राइट आंसर क्या रहेगा? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? रोल्फिया सर्पेंटाइना, रोल्फिया सर्पेंटाइना क्या रहेगा? रोल्फिया सर्पेंटाइना, ठीक है, क्या रहेगा? रोल्फिया सर्पेंटाइना, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, डुरम, डुरम भीट का वानस्पतिक नाम है, डुरम भीट का वानस्पतिक नाम है, इसका क्या होगा? इसका क्या होगा राइट आंसर इसका क्या होगा? ट्राइटिकम डुरम, ठीक है, क्या होगा? Triticum durum, Triticum, Triticum durum, Triticum durum इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। अगला देखते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या क्वेश्चन रहने वाला है? अरहर एवं सोयाबीन कुल के सदस्य हैं, अरहर एवं सोयाबीन किस कुल के सदस्य हैं? तो देखेंगे जल्दी से किस कुल के सदस्य हो जाएंगे। तो ये जो हो जाएगा ऑप्शन में क्या हमारा जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? फबेसी, ठीक है, क्या हो जाएगा? फबेसी, फबेसी इसका राइट आंसर होगा, फबेसी कुल के सदस्य हैं, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है मॉर्फिन का स्रोत है, मॉर्फिन का स्रोत है, तो इसमें राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों? बच्चों इसका राइट आंसर क्या रहेगा? जल्दी से देखेंगे। इसका जो राइट आंसर होगा बच्चों को क्या होगा? पोपेवर, पेपेवर सोमनीफेरम, पेपेवर सोमनीफेरम इसका राइट आंसर होगा। क्या होगा? पेपेवर सोमनीफेरम, सोमनीफेरम, ठीक है, पेपेवर सोमनीफेरम इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, जूट का वानस्पतिक नाम है। जूट का वानस्पतिक नाम क्या होगा बच्चों? जूट का वानस्पतिक नाम क्या होगा बच्चों? देखेंगे तो जूट का जो वानस्पतिक नाम होगा वो क्या होगा? कोरकोरम, क्या होगा? कोरकोरम कैप्सुलेरिस, ठीक है, कैप्सुलेरिस, कोरकोरम कैप्सुलेरिस इसका जो है वानस्पतिक नाम होगा जूट का, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? अफीम प्राप्त किया जाता है। अफीम प्राप्त किया जाता है किससे किया जाता है? अफीम प्राप्त किया जाता है किससे किया जाता है? तो देखेंगे अफीम जो है वो पेपेवर सोमनीफेरम से प्राप्त किया जाता है। किससे किया जाता है? पेपेवर सोमनीफेरम से, ठीक है। किससे किया जाता है अफीम प्राप्त? पेपेवर सोमनीफेरम से प्राप्त किया जाता है बच्चों, पेपेवर सोमनीफेरम से, ठीक है। ये इसका राइट आंसर होगा, ये इसका राइट आंसर होगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यावसायिक चाय से प्राप्त होती है। व्यावसायिक चाय से प्राप्त होती है तो क्या प्राप्त होती है? क्या प्राप्त होती है बच्चों? पौधे का भाग कौन सा है? तो इसमें से क्या पौधा प्राप्त होगा? पत्तियां, ठीक है। क्या होगा? पत्तियां, पत्तियां इसका राइट आंसर होगा, पत्तियां, ठीक है। अगला देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, रुई का रेशा प्राप्त होता है। रुई का रेशा प्राप्त होता है तो किससे प्राप्त होता है? जल्दी से देखेंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? बीज की सतह से। किससे प्राप्त होता है? बीज की सतह से प्राप्त होता है। किससे प्राप्त होता है बच्चों? बीज की सतह से, बीज की सतह से, ठीक है, बीज की सतह से प्राप्त होता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, रेसरपाइन ड्रग से प्राप्त होती है। रेसरपाइन ड्रग से प्राप्त होती है तो क्या प्राप्त होती है? जल्दी से देखेंगे। इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों? इसमें राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? जल्दी से सभी बच्चे बताएंगे। इसमें राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? रोल्फिया सर्पेंटाइना। इसमें राइट आंसर क्या रहेगा? रोल्फिया सर्पेंटाइना इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों। रोल्फिया सर्पेंटाइना इसका राइट आंसर रहेगा, रोल्फिया सर्पेंटाइना, ठीक है, ये राइट आंसर रहेगा इसका, ठीक है बच्चों, ये राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, कुल के पौधों से दालें प्राप्त होती हैं। तो कौन से कुल के पौधे से दालें प्राप्त होती हैं? बता चुके हैं, फबेसी कुल, ठीक है, फबेसी कुल, फबेसी कुल के पौधों से दालें प्राप्त होती हैं, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, कॉफी का पौधा कुल का सदस्य है। तो कॉफी का पौधा जो है कौन से कुल का सदस्य है? तो देखेंगे ये रुबिएसी कुल का सदस्य है। कौन से है?
रुबिएसी कुल, ठीक है, रुबिएसी कुल का पौधा है ये, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? गन्ने के पौधे का वानस्पतिक नाम है। गन्ने के पौधे का वानस्पतिक नाम है, इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका देखेंगे, इसका जो राइट आंसर होगा, ठीक है, वो क्या रहने वाला है? सेकेरम, सेकेरम ऑफिसिनेरम, ठीक है, सेकेरम ऑफिसिनेरम ये इसका राइट आंसर रहेगा। सेकेरम ऑफिसिनेरम इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है, ये इसका राइट आंसर रहने वाला है। तो देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है बच्चों? और इसका जो गन्ने के पौधे का वानस्पतिक नाम है वो क्या होगा? सेकेरम ऑफिसिनेरम, ये इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। तो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है? मूंगफली का कुल है। मूंगफली का कुल है, तो कौन सा कुल है मूंगफली का? जल्दी से देखेंगे बच्चों, सभी से राइट आंसर देखेंगे सभी बच्चे, सभी बच्चे देखेंगे राइट आंसर क्या रहने वाला है। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या रहने वाला है? ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, फैबेसी, फैबेसी कुल है, ये फैबेसी कुल है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, सरसों का तेल होता है, सरसों का तेल होता है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा इसका। इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों? सरसों का तेल होता है। तो देखेंगे इसमें जो राइट आंसर रहेगा हमारा, ठीक है, इसमें जो बच्चों हमारा राइट आंसर रहने वाला है वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर रहेगा, मंद शुष्कन तेल, मंद शुष्कन तेल ये हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नारियल का तेल पौधे के किस भाग से निकाला जाता है? नारियल का तेल पौधे के किस भाग से निकाला जाता है? इसमें राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों? इसमें राइट आंसर क्या रहेगा हमारा बच्चों? इसमें हमारा राइट आंसर क्या रहेगा? तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों पे क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर रहेगा, एंडोस्पर्म। किससे निकाला जाता है? एंडोस्पर्म से निकाला जाता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से क्या पौधे की जड़ों से प्राप्त होता है? निम्न में से क्या पौधों की जड़ों से प्राप्त होता है? तो इसमें राइट आंसर क्या रहेगा? तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर होगा वो क्या होगा? Option number C, option number C हींग प्राप्त होता है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों, हींग हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? लौंग है। लौंग क्या है? जल्दी से देखेंगे राइट आंसर क्या होगा इसका। इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा, dried flower bud, dried flower bud ये हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला है हमारा आपकी स्क्रीन पे? केसर के पौधे किस भाग से प्राप्त होती है? केसर के पौधे किस भाग से प्राप्त होती है? तो राइट आंसर क्या रहेगा? केसर पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है? राइट आंसर क्या होगा इसका? तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, style and stigma of flower, style, style and stigma of flower से प्राप्त होती है, हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है निम्न में से कौन सा मसाला पौधे के प्रकंद से प्राप्त होता है? तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा? इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा बच्चों?
तो देखेंगे इसमें से राइट आंसर जो रहेगा वो क्या रहेगा? Option number D, both A and B, यानी कि गिनर सॉरी जिंगर और टर्मेरिक, टर्मेरिक, ठीक है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए बी। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट रहेगा, बोथ ए एंड बी दोनों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, चाय का वानस्पतिक नाम है। चाय का वानस्पतिक नाम कौन सा है? जल्दी से देखेंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर रहेगा, कैमेलिया सेनेंसिस, कैमेलिया सेनेंसिस इसका राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, कॉफी, कॉफी पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है? कॉफी जो है वो पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है? तो ऑप्शन नंबर क्या रहेगा हमारा? ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट रहेगा, सीड्स, यानी कि बीजों से प्राप्त होती है, बीज से प्राप्त होती है, सीड्स हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? निम्न में से कौन अल्कोहल रहित पेय पदार्थ के अंतर्गत आते हैं? तो इसमें से राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? इसमें से राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों? तो देखेंगे ए एंड बी, यानी कि ए एंड बी ये दोनों, यानी कि टी कामा कॉफी ये दोनों राइट आंसर रहेंगे, ऑप्शन नंबर ए और डी। तो ऑप्शन राइट क्या, क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, जूट का वानस्पतिक नाम है। तो जूट का वानस्पतिक नाम कौन सा हो जाएगा बच्चों? जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या होगा, जूट का वैज्ञानिक, जूट का वानस्पतिक नाम। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सी रहेगा, कॉर्कोरस, कॉर्कोरस कैप्सुलेरिस, कॉर्कोरस कैप्सुलेरिस इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? कपास निम्न में से किस कुल का पौधा है? तो कपास के निम्न में से किस कुल का पौधा है? जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा बच्चों। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों, इसका जो राइट आंसर रहने वाला है भाई क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, मालवेसी कुल का, मालवेसी कुल का पौधा है, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्विनीन पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है? क्विनीन पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है? जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा बच्चों। तो राइट आंसर जो रहेगा इसका क्या रहेगा? वर्क, ठीक है, वर्क इसका राइट आंसर रहेगा, वी ए आर के वर्क इसका राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, अफीम क्या है? अफीम क्या है बच्चों? जल्दी से देखेंगे राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है। इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर डी रहेगा, लेटेक्स, लेटेक्स इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? तुलसी का वानस्पतिक नाम है। तुलसी का वानस्पतिक नाम क्या रहने वाला है बच्चों? तो देखेंगे बच्चों इसका जो ऑप्शन नंबर रहेगा, इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ओसिमम, ओसिनम, ओसिनम सैनकटम, ओसिनम सैनकटम इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा पेट्रो पौधा है? निम्न में से कौन सा पेट्रो पौधा है? तो राइट आंसर बताएंगे कौन सा रहेगा, राइट आंसर इसमें से कौन सा रहेगा? तो जल्दी से देखेंगे इसमें जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? Option number D, all of these, इनमें से कोई नहीं, ठीक है, इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? एंट्रोपिन, एट्रोपिन, एट्रोपिन नामक औषधि प्राप्त होती है। एट्रोपिन नामक औषधि प्राप्त होती है, किससे प्राप्त होती है? जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है।
तो इसका जो राइट आंसर रहने वाला है बच्चों वो क्या है? ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, एट्रोपा, एट्रोपा बेलेडोना, एट्रोपा बेलेडोना इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा औषधीय महत्व का पौधा है? निम्न में से कौन सा औषधीय महत्व का पौधा है? तो इसमें से राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? इसमें से हमारा राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? जल्दी से सभी बच्चे देखेंगे तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों वो क्या रहेगा? All of these, all of these, इनमें से कोई नहीं, हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है बच्चों? नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है सर्पगंधा का वानस्पतिक नाम है। सर्प, सर्पगंधा का वानस्पतिक नाम है क्या है? जल्दी से देखेंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों वो क्या रहने वाला है? ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, रॉवाल्फिया, रॉवाल्फिया सेरपेंटाइना, सेरपेंटाइना, ठीक है, रेवाल्फिया सेरपेंटाइना, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, मूंगफली का वानस्पतिक नाम है। मूंगफली का वानस्पतिक नाम क्या है बच्चों? जल्दी से देखेंगे राइट आंसर इसका बताएंगे क्या रहने वाला है। तो इसका जो देखेंगे बच्चों राइट आंसर जो होगा, ठीक है, इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या रहने वाला है? Option number B, option number B इसका राइट आंसर रहने वाला है। आर्चेस हिपोजिया, आर्चेस हाइपोजिया, ये हमारा राइट आंसर रहेगा option number C, option number B हमारा राइट रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा मसाला अम्बेली फेरी कुल का है? निम्न में से कौन सा मसाला अम्बेली फेरी कुल का है? तो राइट आंसर इसका देखेंगे, राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? तो बच्चों देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी ए सभी, option number D all of these ए सभी, ठीक है, ऑल ऑफ these ए सभी हमारा राइट आंसर रहेगा option number the, option number D हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, निम्न में से कौन से पौधे की पत्तियां औषधीय महत्व की हैं? औषधीय महत्व की हैं, तो इसमें से राइट आंसर कौन सा रहेगा? इसमें से राइट आंसर कौन सा रहेगा बच्चों? तो देखेंगे बच्चों इसमें जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहने वाला है? इसमें जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या रहने वाला है बच्चों? तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहने वाला है, option number D all of these is ये सभी, ठीक है, ये सभी हमारा राइट आंसर रहेगा, all of these, all of these ये राइट आंसर रहेगा, ठीक है। तो ये वीडियो का लास्ट क्वेश्चन था बच्चों, तो जल्दी से शेयर करिएगा, लाइक करिएगा बच्चों। और बच्चों अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर जरूर करिएगा बच्चों, ठीक है। और अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, तो जल्दी ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि हमारी आने वाली वीडियोस एंड नोटिफिकेशन जो है वो आप तक सबसे पहले पहुंचे बच्चों, ठीक है। और बच्चों हम आपके लिए बता दें इसकी पीडीएफ जो है वो आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में मिलने वाली है, ठीक है बच्चों। इसकी पीडीएफ आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में मिलने वाली है, तो जरूर इसको लास्ट तक देखिएगा। और इसकी पीडीएफ की जो पीडीएफ जो है वो हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, आप वहां से पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं बच्चों। पीडीएफ हिंदी इंग्लिश दोनों में दी हुई है, ठीक है बच्चों। तो जय हिंद बच्चों, मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद।